Hello my dear friends, कैसे हैं आप सब। Welcome back to Om Kleem Krishnaya Namaha। कहीं आप भी ऐसी गलती तो नहीं करते कि मंदिर से आपको कोई चीज़ मिली हो प्रसाद के रूप में और आप बाहर किसी को दे आएँ या मंदिर में ही छोड़ आएँ या फिर कहीं बाहर किसी पेड़ के नीचे रख आएँ। अगर आप ऐसी गलती करते हैं तो तुरंत करना बंद कर दें, क्योंकि मंदिर से मिला हुआ प्रसाद चाहे खाने वाला हो या कोई भी वस्तु हो, वो भगवान का संकेत होता है कि आप उस चीज़ को घर लेके आएँ और साथ साथ दैवीय शक्तियाँ भी आपके घर आएंगी। तो ये भगवान का संकेत होता है कि आपकी किस्मत बदलने वाली है, क्योंकि आपको जो चीज़ प्रसाद के रूप में मिल रही है आप उसको घर लेके आएंगे, उसमें भगवान का आशीर्वाद होता है और ये भगवान का ही संकेत होता है। भगवान ही चाहते हैं कि आपको प्रसाद मिले, आप उसको घर लेके आएँ ताकि शक्तियाँ आपके साथ आपके घर आए और आपकी किस्मत बदले। तो इसलिए कभी भी ऐसी गलती नहीं करनी चाहिए। बहुत सारे लोग मैंने देखा ऐसे करते हैं, मंदिर से प्रसाद मिलता है खाने के लिए तो वो बाहर बच्चों में बांट देते हैं, थोड़ा सा अपने मुंह में डालेंगे बाकी बच्चों में बांट देंगे, नहीं मेरे ज़्यादा मीठा नहीं खाया जाता मेरे से। ऐसा नहीं करना चाहिए। जो मंदिर से आपको खाने वाला प्रसाद मिलता है उसे तुरंत आप खा लें, क्योंकि वो आपके लिए है, भगवान का आशीर्वाद आपके लिए है। ये भगवान का ही संकेत होता है कि इस व्यक्ति को प्रसाद मिलना चाहिए, क्योंकि आपने पूजा की होती है वहाँ पे। तो प्रसाद भगवान का आशीर्वाद के रूप में आपको खाना है, उसमें भगवान का आशीर्वाद होता है। बाहर बांटना नहीं है, किसी को भी नहीं देना, ठीक है। और जो आपको अगर जिन वस्तुओं के बारे में मैं आपको बताऊंगी, अगर ये वस्तुएं आपको मिलती हैं मंदिर से तो इनको भी अपने साथ घर लेके आएँ, बाहर किसी को बांट के ना आएँ। तो सबसे पहले फूल माला, अगर आपको मंदिर से फूल माला मिलती है, पूजा करने के बाद पंडित जी आपको फूल माला देते हैं, तो उस माला को अपने साथ अपने घर लेके आना है, बाहर कहीं पेड़ के नीचे नहीं रख देना या किसी को दे नहीं देना। उसमें भगवान का आशीर्वाद है, मतलब भगवान ने ये संकेत दिया है कि ये मेरा आशीर्वाद है, मैंने आपकी प्रार्थना सुन ली है, अब आप इस चीज़ को घर लेके जाएं ताकि शक्तियाँ आपके साथ घर आएंगी। उसमें बहुत पॉजिटिविटी होती है, मंदिर का वातावरण बहुत पवित्र होता है। तो मंदिर से जो भी चीज़ आपको मिले प्रसाद के रूप में, उसको घर लाने से घर का वातावरण भी मंदिर जितना पवित्र हो जाता है। आप बहुत ज़्यादा इसको भगवान का ये संकेत मानिए कि अब आपकी किस्मत बदलने वाली है। दूसरी चीज़, फूल माला हो गया। अब चाहे अगर आपको फूल मिलते हैं, जैसे कई बार प्रसाद के साथ साथ पंडित जी फूल भी दे देते हैं, तो लोग क्या करते हैं, प्रसाद खा लेते हैं, फूल बाहर कहीं पेड़ के नीचे रख देते हैं या कहीं, तो ये चीज़ नहीं करनी, या गमले में बाहर डाल देते हैं। फूल भी मिले तो वो भी अपने साथ घर लेके आने हैं।
लाल चुनरी कई बार मिलती है पूजा करने के बाद, नवरात्रों में ज़्यादातर ऐसा होता है कि आपको पंडित जी ने लाल चुनरी दी, तो लाल चुनरी भी आपने घर लेके आनी है, उसको माता रानी का आशीर्वाद समझ के कि अब माता रानी हमारे घर में प्रवेश करेंगी, उन्होंने संकेत दे दिया है कि अब मैं बहुत जल्दी तुम्हारे घर आने वाली हूँ। और घर आके आपने घर में पूजा स्थान है वहाँ लाल चुनरी रख दें, ठीक है। इस तरीके से आपने करना है। इसके अलावा जो भी कोई भी वस्तु आपको मिलती है मंदिर से, वो आप हम घर लेके ज़रूर आएँ, बाहर कहीं ना रखें। और देखिए ये इसको करने के बाद ही आप देखना कैसे पॉजिटिव चेंजेस आते हैं लाइफ में। कई बार मुझे भी, मैं मंदिर जाती हूँ पूजा करने, कई बार पंडित जी प्रसाद देते हैं, साथ में कुछ भी देते हैं, तो मैं घर लेके आती हूँ। उसके बाद से एकदम से पता नहीं क्या हो जाता है, घर का एटमॉस्फेयर इतना पॉजिटिव हो जाता है, इतनी हैप्पीनेस हो जाती है और ऐसे लगता है सारे काम बहुत इजीली बन रहे हैं, अपने आप बन रहे हैं। कई बार आपने देखा होगा कि पंडित जी जल दे देते हैं, गंगा जल दे देते हैं, तो गंगा जल भी आप घर लेके आएँ और पूरे घर में उसका छिड़काव करें, तो पूरे घर से नेगेटिविटी दूर होगी और घर में पॉजिटिविटी आएगी। ये काम तो वैसे भी आपको करना चाहिए। गंगा जल लेके पूरे घर में उसका महीने में एक बार या वीक में एक बार छिड़काव ज़रूर करना चाहिए। इससे क्या होता है, घर का एटमॉस्फेयर हमेशा पॉजिटिव रहता है। और अगर ये चीज़ आपको मंदिर से मिले तो इसका मतलब भगवान का संकेत है, भगवान चाहते हैं कि आप ये जल लेके जाएं और अपने घर में इसका छिड़काव करें और भगवान आपके घर में आके दर्शन देंगे। बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ें होती हैं ये, बहुत ज़्यादा सकारात्मक चीज़ें होती हैं। इसका ये मतलब होता है कि भगवान खुद चाहते हैं कि आप ये ये चीज़, ये प्रसाद अपने घर लेके जाएं और ताकि वो आपको दर्शन दें। उस प्रसाद में भगवान का वास होता है, तो आप वो प्रसाद घर लेके आएंगे या जो भी वस्तु है, फूल है, फूल माला है, चुनरी है, जल है, जो भी है, तो उसमें भगवान का साक्षात वास है। भगवान चाहते हैं कि आपके घर आए वो उस प्रसाद के रूप में। तो कभी भी बाहर किसी को दे के या कहीं रख के नहीं आना चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।